Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं kaddu ki sabji की recipe लेके आई हूँ, जिसको बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही जल्दी बन जाता है। बहुत लोग kaddu नहीं खाना पसंद करते हैं, इस तरह से बना के देखिए, जो नहीं खाते होंगे वो भी खाने लगेंगे। बहुत ही चटपटा, थोड़ा मीठा, थोड़ा तीखा है, बिना मसाले की सब्जी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं kaddu ki sabji. Kaddu ki sabji बनाने के लिए हमने 500 ग्राम kaddu लिया था, जिसका छिलका हमने उतार लिया है और इसको काट लिया है। बहुत ही आसान सी रेसिपी और बहुत ही जल्दी बन जाता है। kaddu के साथ ही हमने दो प्याज को काट के ले लिया है और हम गुड़ ले लिए हैं, ये दो चम्मच है। अगर आपके पास गुड़ नहीं है तो आप चीनी ले सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक ले लिए हैं और मैं एक चम्मच पचफोरन ली हूँ। ये इजीली किसी भी किराने शॉप में आपको आराम से मिल जाता है। और मैं एक हरी मिर्ची को बारीक काट ली हूँ। तो चलिए अब बनाना शुरू करते हैं kaddu ki sabji. हम एक कढ़ाई ले लेते हैं, इसको गर्म होने देते हैं। गर्म हो जाता है तो हम इसमें सरसों तेल डालेंगे। आप अपने अनुसार से सरसों तेल डाल सकते हैं, मैंने दो चम्मच के लगभग लिया है। तेल को थोड़ा गर्म होने देते हैं। ये सब्जी बहुत ही जल्दी बन जाती है। तेल गर्म हो गया तो इसमें हम पचफोरन डाल देंगे और इसको थोड़ी देर भून लेते हैं। थोड़ा सा ये भुन गया है तो अब हम प्याज रख लेंगे। इसको अच्छे से हमें भून लेना है, थोड़ा सा ब्राउन करते हुए। बहुत लोग kaddu ki sabji में प्याज नहीं रखते हैं, तो आप प्याज रख के बनाइए, इससे बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। प्याज थोड़ा सा भुन गया है तो अब हम kaddu ले लेते हैं। हमने इस तरह के kaddu लिए, ये ऑरेंज कलर का है, ये थोड़ा पका हुआ है। जनरली जो हम kaddu ki sabji बनाते हैं तो वो हल्का पीला होता है। मैंने इस तरह का लिया है, इससे कलर बहुत अच्छा आता है और ये बहुत ही जल्दी पक जाता है। अब हम स्वाद अनुसार नमक ले लेंगे, साथ में हम हरी मिर्च भी ले लेते हैं। सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और थोड़ी देर हम इसको भून लेते हैं। आंच को धीमी रखें, नहीं तो ये जल जाएगा। बहुत ही अच्छा बनता है इस तरह से सब्जी, बहुत ही कम तेल मसाला से। तो अब हम इसको ढक देते हैं। ढकने से कोई भी चीज जल्दी पक जाता है। इसको हम पाँच मिनट तक ढक के पकाएँगे। लगभग पाँच मिनट हो गया है तो चेक कर लेते हैं। देखिए सब्जी लगभग पक चुकी है। हाँ, ये दब जा रहा है, इसका मतलब ये है कि ये पक गया है। तो अब हम गुड़ ले लेते हैं। गुड़ ना हो तो आप चीनी ले लीजिए, लेकिन गुड़ का स्वाद बहुत ही अलग होता है। गुड़ में इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। अब हम गुड़ के साथ थोड़ा सा पानी ले लेते हैं। बहुत सारे kaddu अगर पुराना होता है तो उसमें पानी नहीं छूटता है, पर ये फ्रेश kaddu था तो पहले से भी ये थोड़ा पानी छूट गया था, तो इसलिए हमने थोड़ा सा पानी लिया है। अगर आप थोड़ा दिन पहले का kaddu है तो आप थोड़ा ज्यादा पानी ले लीजिए, इससे बहुत जल्दी ही पक जाएगा। अब इसको हम दबाते हुए इसको मिलाएंगे।
सभी को हम दबाते हुए एकदम मेल्ट करना है हमें। दबाते हुए मिलाएँगे तो ये बहुत ही जल्दी मेल्ट हो जाएगा। देखिए ये मेल्ट हो गया, लगभग चार मिनट में ही अच्छे से मेल्ट होके सूख भी गया है। तेल भी किनारे लग गया है। अब हम धनिया पत्ता रख लेंगे। गैस को बंद कर देते हैं और मिला लेते हैं और सर्व कर लेते हैं। है ना, बहुत ही आसान सी रेसिपी और बहुत ही जल्दी बन गया है। आप ज़रूर इस तरह से बनाएँ बिना मसालों की सब्ज़ी और हमें कमेंट बॉक्स में बताएँ कि आपको ये सब्ज़ी कैसी लगी है। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दे। बेल आइकन भी दबा दे जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।